हलो फ्रेंट्स, वेल्कम टू माई चानल, आज मैं आपके साथ एक ट्रिक शेयर करने जा रही हूँ, जैसा कि मैं पहले दो वीडियो बना चुकी हूँ कि एक ही साथ दो अपस कैसे यूज़ कर सकते हैं, इस वीडियो में हम एक साथ मल्टिपल अपस यूज़ करेंगे, तो च तीसरा मैं Chrome ले रही हूँ, आप कोई भी एपस ले सकते हैं अपने पसंद की, और चौथा मैं परपल ले रही हूँ, एक शॉपिंग एपस है, ठीक है जी सारे को हमने खोल कर एक बार फिर मिनिमाइज कर दिया, अब हमें वैसा ही करना है, जैसे हमने पिछली वीडियो में क किया था, यूट्यूब के आइकन को क्लिक किया, ओपिन इन पॉप अप व्यूग किया, ठीक है, एक कोई भी एपस हमने बेस में ले ले लेना है, तो मैं Chrome को ले रही हूँ, ठीक है, उसके बाद यहां पर हमारा YouTube खुल गया है, यहां हमारा Chrome खुल गया है, अब हमें back button में फिर से जाना है, और suppose मैं purple open कर रही हूँ, open in pop-up view में दुबारा से, ठीक है, अब मैं इधर Chrome यूज़ कर रही हूँ, इधर YouTube यूज़ कर रही हूँ, और इधर purple यूज़ कर रही हूँ, ऐसे ही अलग-अलग apps आप यूज़ कर सकते हैं, pop-up view में, एक साथ कई apps आप यूज़ कर सकते हैं, और जब हमें इसका काम खतम हो जाए, तो close कर सकते हैं, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक, कमेंट और शेयर करें, और सब्सक्राइब करना ना भूलें, विद बेल आइकन, थैंक यू, प्लीजे ओिजस्त र il द तो कि अधि पसाथ और रहो भी में,